Welcome back दोस्तों, आज मैं आपके सामने रिसेंटली सोनी लाइव प्लेटफॉर्म पे रिलीज हुई एक इन्वेस्टिगेशन बेस्ड वेब Series को लेकर आया हूं। इसका नाम है Charlie Chopra and the mystery of Solang valley. Series में छह एपिसोड्स है और एक एक एपिसोड का ड्यूरेशन आधे घंटे के आसपास है, मतलब थोड़ी लंबी ही Series है। आप Series के बारे में बात करें तो भाई साहब मुझे अच्छी ही लगी। पहले एपिसोड से लेते हुए फिफ्थ एपिसोड तक सारी कहानी इन्वेस्टिगेशन बेस्ड चलती है। लास्ट एपिसोड में इस कहानी का पूरा सच ऑडियंस के सामने आता है। Series की समरी ये है कि किसी ने brigadier की हत्या कर देता है और शक के दायरे पर सारे family wale होते हैं और इसी तरह हमारी हीरोइन का मंगेतर इस मर्डर केस में फंस जाता है। तो ऐसे में Series की हीरोइन अपने मंगेतर को बचाने के लिए केस की इन्वेस्टिगेशन करना स्टार्ट करती है, some kind of a detective type. तो कहानी के दौरान family वालों के एक एक पोल खुलने लगती है जो सच में बहुत ही शॉकिंग होते हैं और इसी तरह क्लाइमैक्स तो माइंड ब्लोइंग। एक और बात यह है कि सारी Series की कहानी मनाली में ही चलती है। Series देखते समय स्पेशली मुझे वो लोकेशंस बहुत ही पसंद आए, फुल ऑफ बर्फीला एरिया, जस्ट वाओ। तो चलिए फटाफट से Series की कहानी को स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले लुटा दो प्यार, फॉलो इंस्टाग्राम। कहानी की शुरुआत में ही राय साहब नाम का एक साइकिक बंदा लेडी रोज नाम की एक बंदी की फोटो के सामने खड़े रहकर कुछ मंत्र वगैरह पढ़ते रहता है और इसी तरह अपने फोन में बहुत ही डरावना म्यूजिक प्ले करते रहता है। राय साहब का ये चमत्कार देखने के लिए इस कमरे में काफी सारे लोग बैठे होते हैं। Series के दरमियान में एक एक के बारे में मैं बताता चलूंगा। खैर जब राय साहब रिचुअल कर रहे होते हैं तभी वरुण नाम का एक बंदा इसका मजाक उड़ाने लगता है। राय साहब गुस्सा हो जाते हैं, कहने लगता है कि ये मेरी बेइज्जती नहीं है, आसमानी शक्तियों की बेइज्जती है। तो कमरे के सारे लोग राय साहब से माफी मांगने लगते हैं और उसी तरह वो बंदा वरुण भी माफी मांगने लगता है। उसके बाद राय साहब अपना रिचुअल दोबारा कंटिन्यू करने लगते हैं। फोन में हॉन्टेड म्यूजिक प्ले करते हुए, मंत्र वगैरह पढ़ते हुए, लेडी रोज की आत्मा को बुलाते हुए, तभी वसीमा नाम की एक लड़की के शरीर में लेडी रोज की आत्मा आ जाती है। वसीमा अंग्रेजी में कहने लगती है, आई सी डेथ। राय साहब पूछने लगती है कि किसकी डेथ। वसीमा चीखते चिल्लाते हुए कहने लगती है, brigadier. यह सुनने के बाद कमरे के सारे लोग शौक में रह जाते हैं। थोड़ी देर के बाद वसीमा बेहोश हो जाती है। अब वहीं पर जानकी नाम की एक औरत होती है जो एक डॉक्टर होती है, वसीमा की थोड़ी केयरिंग करने लगती है। उसके बाद कर्नल बरुआ जो ब्रिगेडियर मेहरबान का बेस्ट फ्रेंड होता है, वो कहने लगता है कि मुझे अभी के अभी ब्रिगेडियर के घर जाना है। सारे लोग बरुआ से ही कहने लगते हैं कि बाहर जबरदस्त तूफान है, ना केबल है ना कैब है, आप कैसे जाओगे। व्हीलचेयर पर बैठी हुई बरूचा नाम की औरत ये कहने लगती है कि यह सब कुछ तो फिजूल की बातें हैं, वो ब्रिगेडियर तो चैन से सो रहा होगा। राय साहब कहने लगते हैं कि लेडी रोज का ऐसे मजाक मत उड़ाया करो वरना बहुत पछताओगे। खैर जो भी हो, सारे लोग मना करने के बावजूद भी कर्नल बरुआ मेहरबान के घर जाने का डिसाइड कर ही लेता है और एक्चुअली यहाँ से वहाँ का डिस्टेंस तकरीबन दो घंटे के आसपास है। बेचारा कर्नल बरुआ अपनी फिक्र ना करते हुए पैदल से ही ब्रिगेडियर मेहरबान के घर जाने लगता है। जब घर के पास पहुंचता है तो बाहर मेहरबान का नौकर हनीफ खड़ा होता है। कर्नल बरुआ से कहने लगता है कि साहब मैं पंद्रह मिनट से बाहर खड़ा हूँ, साहब दरवाजा ओपन ही नहीं कर रहे। यह सुनने के बाद कर्नल बरुआ अपने बेस्ट फ्रेंड ब्रिगेडियर मेहरबान को बुलाने लगता है। बार बार दरवाजा खटखटाने लगता है, घंटी बजाने लगता है, लेकिन अंदर से नो रिस्पॉन्स। कोई भी ऑप्शन ना होने की वजह से बरुआ पुलिस वालों को यहाँ पर बुला लेता है। पुलिस वाले भी यही कहने लगते हैं कि खराब मौसम की वजह से दारू पीकर सो रहे होंगे ब्रिगेडियर साहब, लेकिन बरुआ नहीं मानता। दरवाजा तोड़कर अंदर जाने पर कमरे में ब्रिगेडियर मेहरबान की लाश होती है। किसी ने इसके गले में खंजर स्टैब करके मार दिया। खैर दूसरे सीन में दिल्ली में कहानी की हीरोइन को दिखाया जाता है जिसका नाम होता है चार्ली, जो फिलहाल किसी शादी में डांस करती रहती है और वो भी नागिन डांस। और उसी तरह चार्ली अपने बॉयफ्रेंड जिम्मी को कॉल करती रहती है, लेकिन जिम्मी के साइड से नो रिस्पॉन्स। थोड़ी देर के बाद यहाँ पर charlie chopra अपने डिटेक्टिव का टैलेंट दिखाने लगती है, मतलब दूल्हे के जूतों को फाइंड आउट कर लेती है जो इसके सालियों ने छुपा कर रखा था। खैर at the same time Charlie को जिम्मी कॉल करता है और वो भी रोते हुए कहने लगता है कि मैं मनाली के पुलिस स्टेशन में हूँ, मेरे ऊपर हत्या का केस है, चार्ली तुम फटाफट से मेरे पास आ जाओ। तो चार्ली उसी वक्त मनाली जाती है। पुलिस स्टेशन के पास पहुंचने पर जानकी चार्ली को हक करने लगती है। जानकी और कोई नहीं जिम्मी की आंटी होती है। खैर ये दोनों इंस्पेक्टर के पास जाकर यही कहने लगते हैं कि इंस्पेक्टर साहब आपको कुछ गलतफहमी हुई होगी, जिम्मी ऐसा कर ही नहीं सकता। तो पुलिस वाला इन दोनों को कुछ सबूतों को दिखाने लगता है, जैसे इसकी होटल की चाबी ब्रिगेडियर के घर में पाई गई और कत्ल करने के बाद जिम्मी टैक्सी के जरिए से यहाँ से भाग रहा था, हमने उसको रंगे हाथों पकड़ लिया। उसके बाद चार्ली जिम्मी से मिलने के लिए सेल के पास आती है। जिम्मी चार्ली को देखकर रोते हुए यही कहने लगता है कि चार्ली मैंने मामा जी का मर्डर नहीं किया, पुलिस वाले मुझ पर भरोसा ही नहीं कर रहे थे। चार्ली पूछने लगती है कि तुमको तो दिल्ली में होना चाहिए, मनाली में क्या कर रहे थे? जिम्मी कहने लगता है एक्चुअली तुम्हारा बर्थडे आ रहा था ना, तुमको सरप्राइज देने के लिए मैं मनाली गया मामा से मिलने के लिए। सीन थोड़ा सा फ्लैशबैक में जाने लगता है। एक्चुअली जिम्मी ब्रिगेडियर मेहरबान के पास आकर 50 लाख रुपए पैसे उधार पर मांगने लगता है, क्योंकि चार्ली एक फ्लैट खरीद कर उसमें ऑर्गेनिक फार्मिंग करना चाहती थी। तो चार्ली को सरप्राइज देने के लिए चार्ली को बिना बताए ये मनाली आया अपने मामा से पैसे मांगने के लिए। ये सुनने के बाद ब्रिगेडियर कहने लगता है सारी family वालों में से मैं तुमको अच्छा समझता था कि तुम्हारी नजर मेरे पैसों पर नहीं, लेकिन तुम भी मेरे पैसों पर नजर डालने लगे। इस तरह से जिम्मी को मना करके अपने घर से बाहर भेज देता है। खैर रात होने के बाद जिम्मी को ये याद आता है कि इसकी होटल की चाबी इसने अपने मामा के घर में ही भूल आया। वापस ब्रिगेडियर के घर जाकर दरवाजा खटखटाने लगता है, लेकिन इसका मामा दरवाजा ओपन ही नहीं करता। जिम्मी को लगता है कि घर के अंदर इसका मामा है, जानबूझकर दरवाजा ओपन नहीं कर रहा।
उसके बाद जिम्मी वापस दिल्ली आते समय पुलिस वालों ने इसको गिरफ्तार कर लिया एक छोटे से सबूत की मदद से। चार्ली कहने लगती है कि किसी से भीख मांगने की क्या जरूरत थी, क्या तुम मुझसे कुछ छुपा रहे हो? जिम्मी कहने लगता है कि अब तुम भी मुझ पर शक करने लगी। खैर उसके बाद जब चार्ली स्टेशन से बाहर जाने वाली होती है, स्टेशन के बाहर काफी सारी मीडिया वाले होते हैं। तभी सीताराम नाम का एक बंदा चार्ली के पास आकर मीडिया वालों से बचते बचाते हुए चार्ली को एक कॉफी शॉप ले जाता है। चार्ली को कॉफी ऑफर करते हुए चार्ली और जिम्मी के बारे में पूछने लगता है, मतलब इसका और जिम्मी का क्या रिलेशनशिप है। और उसी तरह यहाँ पर चार्ली और जिम्मी के प्रोडक्ट्स सारे इंडिया में फेमस होते हैं, मतलब कुछ ऑर्गेनिक हनी वगैरह बनाते हैं ये लोग। इनकी कंपनी का शहद बहुत फेमस होता है। खैर वहाँ से चार्ली अपनी आंटी मतलब जानकी के घर जाती है। जानकी के हस्बैंड का नाम होता है मोहन, इन दोनों का बेटे का नाम होता है वरुण, जिसको एक बहुत ही सीरियस मेडिकल प्रॉब्लम होती है। मतलब इसके माँ बाप इसके लिए कुछ ऑर्गन्स वगैरह ढूंढ रहे होते हैं। अगर वरुण के लिए ऑर्गन्स नहीं मिले तो वरुण कुछ दिनों का ही मेहमान है। खैर थोड़ी देर के बाद इस घर में सलोनी आती है, जिम्मी की बहन। जिम्मी के एक और भाई का नाम होता है बिल्लू। सलोनी के हस्बैंड का नाम होता है मानस, जो एक बुक राइटर होता है। इसी बातों बातों में बिल्लू ये कहने लगता है कि फटाफट से मामा जी का बिल नामा आ जाए तो बहुत अच्छा होगा। मतलब बिल्लू को जिम्मी की फिक्र ही नहीं होती। बिल्लू कहने लगता है कि पैसों की किसको जरूरत नहीं है। इसकी बहन सलोनी कहने लगती है कि हमें पैसों की जरूरत नहीं है, ये देखो मानस की किताबें एक के बाद एक हिट है, ओटीटी प्लेटफॉर्म्स के लिए लाइन लगी है, हम लोग तुम्हारे जैसे किसी के तलवे नहीं चाटते। इस तरह से एक हल्का सा झगड़ा होने लगता है यहाँ पर। खैर उसके बाद चार्ली एक एयरबीएनबी में रहने लगती है। इस घर के मालिक का नाम होता है नेगी, मतलब होटल टाइप का एक गेस्ट हाउस होता है। सुबह होने के बाद जब चार्ली बस ऐसे अपने फोन को देख रही होती है तो न्यूज चैनल में चार्ली और जिम्मी की न्यूज चलती रहती है। एक्चुअली कल जो बंदा सीताराम चार्ली से मिला था ना, जो कॉफी के लिए बुलाया था, वो एक मीडिया वाला बंदा होता है। एक हिडन कैमरा अपने पास रखकर चार्ली की बातें रिकॉर्ड किया था और वही टेलीकास्ट करने लगता है। ये देखकर चार्ली तो शौक में रह जाती है। खैर दूसरी तरफ एक वकील सारे family वालों को इकट्ठा करके ब्रिगेडियर मेहरबान का वीलनामा पढ़ने लगता है और इसमें ये लिखा होता है कि इसकी प्रॉपर्टी सारे family वालों में इक्वली बांटी जाए। इसी दरमियान में तभी एक अंग्रेजी लड़की निकोल मोरिस अपने वकील के साथ यहाँ पर आती है और हाईकोर्ट ने ब्रिगेडियर के वीलनामे को स्टे लगा चुके होते हैं, क्योंकि निकोल ब्रिगेडियर की होने वाली पत्नी होती है। और एक और शॉकिंग बात यह है कि निकोल माँ बनने वाली होती है। यह सुनने के बाद सारे family वाले शॉक में रह जाते हैं। अब तो ब्रिगेडियर की प्रॉपर्टी इनके हाथ नहीं लगेगी। उसके बाद सीन थोड़ा फ्लैशबैक में जाने लगता है। एक दिन जब ब्रिगेडियर का हैप्पी बर्थडे था तो काफी सारे लोग जमा होते हैं। पार्टी के दौरान ब्रिगेडियर का भाई मोहन ब्रिगेडियर के लिए एक गिफ्ट देने लगता है। इसको ओपन करता है तो इसमें एक बहुत ही खूबसूरत पेंटिंग होती है और वो भी अधूरी।
बाद में मोहन अपने family वालों को इसकी कहानी बताने लगता है कि मेरे भाई साहब किसी के प्यार में थे और वो इनकी जिंदगी से चली गई, उसी की तस्वीर है ये, और उसी की याद में भाई साहब ने ना शादी की और उस दिन से लेते हुए पेंटिंग भी करना स्टॉप कर दिया। इसी बातों ही बातों में brigadier को इसकी गर्लफ्रेंड निकोल कॉल करती है, video call. Actually Nicole Scotland की रहने वाली होती है। कुछ दिनों पहले brigadier कुछ काम से स्कॉटलैंड गया था, वहीं पर इन दोनों के बीच कांडवान हुआ तो निकोल को देखकर ये सारे family वाले शॉक में रह जाते हैं। एक दूसरे में यही डिस्कस करने लगते हैं कि हम लोगों को किसी भी तरह से brigadier साहब को बचाना होगा उस लड़की से, वो लड़की तो गोल्ड डिगर है। उसके बाद सीन प्रेजेंट डे पर शिफ्ट होता है। सारे family वाले brigadier की लाश को किसी नदी के पास अंतिम संस्कार करने लगते हैं। brigadier मेहरबान का नौकर हनीफ चार्ली से कहने लगता है कि सारे परिवार वालों की नजर साहब की प्रॉपर्टी पर ही थी, कोई उनसे प्यार नहीं करता था। इसी दरमियान में निकोल भी यहाँ पर आती है, अंतिम संस्कार में शामिल होती है। उसी जगह पर चार्ली सीताराम को देखती है जो इस न्यूज को रिकॉर्डिंग करते रहता है। चार्ली को गुस्सा आकर सीताराम के पास जाकर इसका फोन नदी में फेंक देती है। उसके बाद जब चार्ली वापस अपने गेस्ट हाउस आती है तो नेगी की बीवी चार्ली से कहने लगती है कि brigadier बहुत ही कमीना किस्म का बंदा था, कोई भी उससे प्यार ही नहीं करता था, उसके मरने पर सारे लोग खुशी थे। इस तरह से एक इंसिडेंट बताने लगती है। एक्चुअली मेहरबान के काफी सारे प्रॉपर्टीज होते हैं, उनमें से स्की रिसोर्ट भी एक प्रॉपर्टी होता है और उस स्की रिसोर्ट में मिस बरूचा का भांजा रोनी काम किया करता था। किसी ने कंप्लेन कर दी कि रोनी ने वहां पर कुछ कांड वांड किया, मतलब कुछ चोरी वोरी की, तो मिस बरूचा brigadier से रिक्वेस्ट करने लगती है कि बच्चा है, माफ कर दीजिए, अगली बार ऐसी गलती नहीं करेगा, अगर आप इसको नौकरी से निकाल दोगे तो मेरी देखभाल कौन करेगा। लेकिन फिर भी brigadier मेहरबान रोनी को नौकरी से निकाल ही देता है। खैर इसी बातों ही बातों में नेगी की बीवी चार्ली से कहने लगती है कि तुम थोड़ा बेसमेंट में जाकर उस कमरे के गेस्ट को भी डिनर पर बुला लो। तो जब चार्ली उस कमरे के पास जाती है तो उस कमरे में और कोई नहीं, सीताराम होता है, वही रिपोर्टर। सीताराम को देखकर चार्ली पहले तो सीताराम से माफी मांगने लगती है कि इसने इसका फोन नदी में फेंक दिया, नया फोन खरीदने के लिए थोड़े बहुत पैसे देती है। और इसी तरह ये पूछने लगती है क्या तुम्हारे पास brigadier साहब का पोस्टमार्टम रिपोर्ट है? सीताराम कहने लगता है हाँ। चार्ली कहने लगती है क्या तुम मुझे एक बार दे सकते हो? तो सीताराम चार्ली के चेहरे पर ही दरवाजा बंद कर देता है। वहां से जब वापस अपने कमरे की तरफ आ रही होती है तो मिस्टर नेगी अपने वाइफ को चोरी चुपके एक सोने का हार दिखाने लगता है जो इसके लिए खरीदा था या कहीं से लाया था पता नहीं। कहने लगता है कि किसी को मत बताना इसके बारे में। इन दोनों की बातों को चार्ली सुन लेती है। उसके बाद चार्ली वापस जानकी के घर जाती है। इनकी बातों ही बातों में चार्ली को ये बात पता चलती है कि उस रात मोहन तीसरी मंजिल मूवी देखने के लिए गया था, वापस आते समय तूफान में फंस गया था अगर ये हीरोइन के प्यार में मूवी देखने नहीं जाता तो इसकी भाई साहब की जान बचा सकता था। वहां से जब चार्ली वापस आ रही होती है तभी मिस बरोचा चार्ली को सिग्नल्स भेजकर अपने घर बुलाती है। बरोचा चार्ली से कहने लगती है कि तुम जो सबूत ढूंढ रही हो वो सबूत मेरे पास है। इस तरह से चार्ली को एक सूटकेस का टैग दिखाने लगती है। कुछ दिनों पहले वसीमा नाम की एक लड़की थी ना, वो और उसकी मॉम यहाँ पर आए थे और वो दोनों ये कहने लगे थे कि ये दोनों दुबई से यहाँ पर आए, लेकिन ये टैग तो लखनऊ का है। जब ब्रिगेडियर सर्विस में था उस वक्त पाँच साल ब्रिगेडियर लखनऊ में काम किया करता था। शायद ब्रिगेडियर की बेटी वसीमा हो सकती है। और इसी में बरूचा एक और बात भी बताने लगती है, नेगी का जो घर है वो घर भी एक्चुअली ब्रिगेडियर का ही है, लेकिन नेगी ने ज्यादा कमरे होने की वजह से दूसरे गेस्ट को किराए पर दे रहा था। तो एक दिन ब्रिगेडियर मेहरबान नेगी के पास आकर इसका फायदा मांगने लगा और वो भी पाँच लाख रुपए। जब नेगी और उसकी बीवी के पास वो टाइम खत्म होने वाला था उसी वक्त ब्रिगेडियर की मौत हो गई। खैर उसके बाद चार्ली दोबारा पुलिस स्टेशन जाकर उस इंस्पेक्टर से ये कहने लगती है कि परिवार के सारे लोगों के पास मोटिव था ब्रिगेडियर साहब को मारने का, क्या आपने सारे लोगों से पूछताछ की? इंस्पेक्टर कहने लगता है कि हमने सारे परिवार वालों की स्टेटमेंट ले ली, कत्ल के वक्त परिवार के सारे लोग दूसरी दूसरी जगहों पर थे। इस तरह से चार्ली पर ही रूडली बिहेव करने लगता है। उसके बाद जब वहां से जा रहा होता है तो हनीफ इंस्पेक्टर के पास आकर ये कहने लगता है कि साहब, हमारे साहब का एक जूता मिसिंग है, एक दिन पहले था लेकिन बाद में पता नहीं कैसे गायब हो गया। लेकिन इंस्पेक्टर हनीफ की बातों पर गौर ही नहीं करता, लेकिन हनीफ की बातें चार्ली सुन लेती है। खैर जब चार्ली वापस वहां से जा रही होती है तो तभी इसके फोन में एक और न्यूज नोटिफिकेशन आती है। सीताराम मिस्टर राय के पास जाकर उस रात क्या हुआ वो पूछने लगता है, मतलब राय का इंटरव्यू लेने लगता है। उस रात जो हुआ राय साहब वो सारी बात बताने लगते हैं और इसी तरह सीताराम को उस रात का रिकॉर्डिंग भी सुनाने लगते हैं। तभी एक चोर चार्ली के पास आकर इसका पर्स चुरा ले जाता है, बेचारी पकड़ नहीं सकती। खैर थोड़ी देर के बाद चार्ली सीताराम से मिलने के लिए जाती है। अब सीताराम एक सेंसेशनल न्यूज का भूखा होता है। चार्ली कहने लगती है कि मैं तुमको ऐसे सेंसेशनल खबरें दूंगी जिसे देखकर तुम्हारा बॉस खुश हो जाएगा। सीताराम पूछने लगता है कि बदले में तुम क्या चाहती हो। चार्ली कहने लगती है पहले तो मुझे पोस्टमार्टम रिपोर्ट चाहिए, दूसरा राय साहब ने तुमको जो रिकॉर्डिंग सुनाई थी ना वो रिकॉर्डिंग चाहिए, और तीसरा तुमसे माफी। अब बेचारे सीताराम के पास कोई भी ऑप्शन ना होने की वजह से चार्ली के पैर पकड़कर माफी मांगने लगता है। उसके बाद चार्ली सीताराम को लेकर अपने फैमिली मेंबर्स के पास जाती है। जब सीताराम उन सारे लोगों का इंटरव्यू ले रहा होता है, दूसरी तरफ चार्ली उस रात की रिकॉर्डिंग सुनने लगती है, मतलब वही रिचुअल का, वसीमा जो बकबक कर रही थी वो हॉरर म्यूजिक एक्सेट्रा। वहां से चार्ली स्की रिसोर्ट जाती है जिसको चलाने वाला होता है कर्नल बरुआ। बरुआ कहने लगता है कि वार के वक्त मेरी आंख डैमेज हो गई थी, मैं रिटायर भी हो गया था। उसी वक्त brigadier ने मेरा सहारा दिया, स्की रिसोर्ट चलाने के लिए कहा और ये रिसोर्ट चालीस साल से चला रहा हूँ। तभी यहाँ पर निकोल आती है, मतलब लंबे लंबे जूते पहनकर बर्फ में फिसलने के लिए। जब बर्फ में फिसल रही होती है तो अचानक से निकोल की मौत हो जाती है नीचे गिरकर। इसके सर पर जबरदस्त चोट आ चुकी होती है। तभी चार्ली ये देखती है कि इसके शू के कुछ पार्ट्स निकले हुए हैं। खैर थोड़ी देर के बाद यहाँ पर पुलिस वाले आते हैं, हल्के से इंस्पेक्शन करने लगते हैं। तभी चार्ली उस पुलिस वाले से कहने लगती है कि सर ये हादसा नहीं है, ये भी एक हत्या है। निकोल एक प्रोफेशनल स्कीयर थी, ऐसे में उसके हादसा कैसे हो सकता है? किसी ने जानबूझकर इसके जूतों में से ये पार्ट्स निकाल दिया, जिसकी वजह से इसके पैरों में से इसके शूज निकलकर ये हादसा हो गया। लेकिन वो इंस्पेक्टर बेवड़ा चार्ली के बातों पर यकीन नहीं करता, उल्टा इस पर ब्लेम करने लगता है कि मेरा काम मुझे मत सिखाओ वरना तुमको ही अंदर डाल दूंगा। चार्ली डिसाइड कर लेती है कि अब ये खुद डिटेक्टिव बनकर इस केस को सॉल्व करेगी और इस काम में सीताराम भी चार्ली की हेल्प करने लगता है। कहने लगती है कि हम सारे लोगों के बयानात को क्रॉस चेक करना होगा। मोहन अंकल ने कहा कि उस रात वो मूवी देखने के लिए गए थे और शायद मूवी के दरमियान में brigadier के घर आकर उनको मार सकते थे, उनके पास उतना टाइम था। अब मानस जीजाजी के हिसाब से वो अपने पब्लिशर से मिलने के लिए दिल्ली गए थे, ये क्रॉस चेक करना पड़ेगा एक बार। तीसरा सस्पेक्ट है बिल्लू, जो पैसों के लिए कुछ भी कर सकता है, लेकिन मेरा शक ये है कि ये काम सिर्फ एक बंदे का नहीं है, दो या चार लोगों का हो सकता है। कोई वहाँ पर भूत प्रेत की कहानी सुन रहा था, दूसरी जगह पर कत्ल कर दिया। दूसरे दिन चार्ली वसीमा के घर जाती है अपने कंपनी का शहद देने के बहाने से। बातों ही बातों में चार्ली एक इंस्ट्रूमेंट की आवाज सुनने लगती है, पूछने लगती है क्या आप दोनों म्यूजिशियंस हो? वसीमा की माँ कहने लगती है अरे नहीं, वो तो बहुत ही पुराना एंटिक है, जब चाहे तब बजने लगता है। और जब चार्ली इन दोनों से लखनऊ के बारे में इनडायरेक्टली पूछने लगती है तो ये दोनों साफ मना कर देते हैं कि हम दोनों तो कभी लखनऊ गए ही नहीं। उसके बाद चार्ली पूछने लगती है उस रात वसीमा के साथ जो हुआ था क्या वो पहले भी हुआ था? वसीमा की माँ कहने लगती है एक्चुअली उस रात बहुत ही खतरनाक थी, जबरदस्त तूफान, वो डरावना स्पिरिचुअल म्यूजिक और हमारी वसीमा बहुत ही सेंसिटिव थी। पता नहीं उस रात वसीमा को क्या हो गया था, बहुत ही वियर्ड से बिहेव करने लगी थी। और ये भी कहने लगती है कि ये दोनों यहाँ पर घूमने के लिए आए हैं। तभी इनके घर कर्नल बरुआ आता है वसीमा की दवाइयाँ देने के लिए। मतलब ये भी इसका काम होता है घर घर जाकर दवाइयाँ देने का। कर्नल बरुआ को यहाँ पर देखकर वसीमा की माँ जानबूझकर चार्ली को अपने घर से बाहर ढकेल देती है, लेकिन चार्ली घर के बाहर जाने के बहाने से दोबारा चोरी चुपके इनके घर के अंदर आकर जो मेडिकल रिसिप्ट होती है ना, उसकी फोटो क्लिक करके यहाँ से चली जाती है। दूसरी तरफ सीताराम मानस के पब्लिशर के पास आता है। पब्लिशर कहने लगता है कि पहले पहले तो मानस की कहानियां जबरदस्त हिट हुआ करती थी, सेल्स भी बहुत ही अच्छी थी, लेकिन बाद में उसकी कहानियां अच्छे से चल नहीं पाई। रिसेंटली मानस ने जो किताब लिखी थी उसकी बात करने के लिए मेरे पास आने वाला था, लेकिन मैंने ही आने से मना कर दिया। जिसका मतलब हादसे की रात मानस अपने पब्लिशर से मिलने के लिए नहीं गया था, वो मनाली में ही था। सीताराम वापस चार्ली के पास आकर यही बात सुनाने लगता है।
कि तुम्हारी जीजाजी की किताबें बहुत सारी फ्लॉप हो चुकी है। अब एक्चुअली ये दोनों वसीमा के घर के बाहर बैठे होते हैं। तभी वसीमा के घर के अंदर से संगीत की आवाज सुनाई देने लगती है। जब घर के अंदर झांकते हैं तो वसीमा और उसकी माँ संगीत की प्रैक्टिस करते रहते हैं। शौक में रह जाते हैं ये दोनों। उसी वक्त एक अनजान बंदा चार्ली और सीताराम को घूरते रहता है। इन दोनों के पास आने लगता है हमला करने के लिए। ये दोनों अपनी जान बचाते हुए वहां से भाग जाते हैं। दूसरे दिन चार्ली चोरी छुपके मानस के घर जाकर उसके कमरे में जाकर कुछ बैंक अकाउंट के स्टेटमेंट्स को फोटो क्लिक कर लेती है। यही सारी चीजें सीताराम को दिखाने लगती है। सीताराम भी वसीमा की माँ की गाने की स्टाइल को सुनकर कहने लगता है कि ये दोनों तो पक्का लखनऊ के हैं। उसी बाजार में ये दोनों मानस को देखते हैं जो किसी बैंक जा रहा होता है। चार्ली सीताराम से कहने लगती है, लेकिन जीजाजी का अकाउंट तो दूसरे बैंक में है, यहाँ पर क्यों जा रहे हैं? एट द सेम टाइम उसी वक्त चार्ली को वो चोर नजर आता है जिसने इसकी बैग चुरा कर भागी थी। तो चार्ली इसी बंदे से मानस की बैग चुराने के लिए कहती है। बैग इनके हाथ आने के बाद इसमें कुछ पेपर्स वगैरह होते हैं, कुछ बैंक के स्टेटमेंट्स भी होते हैं। सारे चीजों को चेक करने के बाद ये बात पता चलती है कि मानस कुछ महीनों से शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर रहा था और स्पेशली सिर्फ एक ही कंपनी में। बाद में यह अपना घर गिरवी रखकर शेयर मार्केट में डाल दिया। अब इसी सवालों का जवाब हासिल करने के लिए चार्ली और सीताराम मानस के पास जाते हैं। इन बैंक्स की किताबों को दिखाकर पूछने लगते हैं कि आपने एक ही कंपनी में क्यों इन्वेस्ट किया। मानस कहने लगता है कि एक्चुअली बिल्लू ठाकुर के घर में काम किया करता था और वो कंपनी ठाकुर की ही थी। पहले पहले में बहुत ही अच्छा फायदा आया था मानस को, लेकिन कुछ दिनों बाद ठाकुर साहब की मौत हो गई। उसके बाद ये लॉस में चला गया और हादसे वाले दिन जब पब्लिशर ने मानस को आने से मना कर दिया, मानस ने सोच लिया कि आत्महत्या कर लेगा। लेकिन उसी वक्त इसकी बीवी सलोनी ने इसको कॉल करके ये बताया कि ब्रिगेडियर साहब की डेथ हो गई। उसके बाद चार्ली दोबारा जानकी के घर जाती है, जहां पर वरुण ब्रिगेडियर की इनकम्प्लीट पेंटिंग को कंप्लीट करते रहता है। इसी बातों ही बातों में वरुण ये कहने लगता है कि इसको अभी भी डोनार नहीं मिला, अभी भी तलाश जारी है। उसके बाद चार्ली मोहन के पास आती है। बातों ही बातों में मोहन से कहने लगती है, क्या आपने गेस किया था कि तीसरी मंजिल में प्रेम चोपड़ा विलन था? मोहन कहने लगता है, मैं तो वो गेस ही नहीं कर पाया। शॉकिंग बात यह है कि तीसरी मंजिल में विलन प्रेम चोपड़ा नहीं बल्कि प्रेमनाथ था, जिसका मतलब मोहन ने मूवी नहीं देखी। थोड़ी देर के बाद जब मोहन अपने घर से बाहर निकलता है तो चार्ली इसको फॉलो करने लगती है। किसी कमरे के पास जाने पर चार्ली ये देखती है कि जानकी और मोहन गांजे की फार्मिंग करते रहते हैं। उसके बाद सीन थोड़ा फ्लैशबैक में जाने लगता है। एक्चुअली कुछ महीनों पहले जिम्मी और चार्ली की मुलाकात एक कैफे में हुई थी। जिम्मी अपना बिजनेस स्टार्ट करने के लिए किसी कैफे में बैठकर प्रेजेंटेशन प्रिपेयर करते रहता है और उसी कैफे में चार्ली काम करती रहती है। जिम्मी को फ्रस्ट्रेशन हुआ देख चार्ली जिम्मी के पास आकर इसके प्रॉब्लम पूछने लगती है। तो जिम्मी अपने प्रोडक्ट्स के बारे में बताते हुए ये कहने लगता है कि मैं बहुत ही बुद्धू हूँ, डमैस हूँ, मेरे बिजनेस पर कौन इन्वेस्ट करेगा।
इस तरह से अपने आप को कोसने लगता है। चार्ली कहने लगती है कि मैं तुम्हारे प्रोडक्ट्स में फंडिंग करूंगी, बताओ तुम्हारे कौन से कौन से प्रोडक्ट्स है। प्रोडक्ट्स के बारे में सुनने के बाद चार्ली वही खड़े खड़े एक प्रेजेंटेशन प्रिपेयर करती है। इस तरह से चार्ली जिम्मी के बिजनेस में शामिल हो जाती है। इन दोनों का रिलेशनशिप स्टार्ट होता है। सीन प्रेजेंट डे पर शिफ्ट होता है। जब चार्ली वापस अपने गेस्ट हाउस आ रही होती है तभी चार्ली ये देखती है कि मिस बरूचा के घर में कोई घूम रहा है। सुबह होने के बाद चार्ली इसी शक को दूर करने के लिए मिस बरूचा के घर आती है। रोनी से कुछ बहाना वगैरह बनाते हुए मिस बरूचा का पर्स थोड़ा ऊपर रख देती है और चुपचाप कमरे से बाहर आकर बाहर से अंदर झांकने लगती है। थोड़ी देर के बाद मिस बरूचा स्नान करके वापस अपने कमरे में आकर अपनी पर्स की तलाश करने लगती है तो वो थोड़ा ऊपर होता है। तो मिस बरूचा अपने पैरों पर खड़े होकर अपने पर्स को हासिल कर लेती है। उसके बाद क्या था, चार्ली मिस बरूचा को रंगे हाथों पकड़ लेती है। इसके पास आकर यही पूछने लगती है कि आपने ऐसा नाटक क्यों किया अपाहिज होने का। मिस बरूचा कहने लगती है कि बुढ़ापे की वजह से, जैसे जैसे बुढ़ापा आता गया नई नई बीमारियां आती गई, बाद में मुझे मेरी पॉलिसी के बारे में याद आया। मतलब इंसान मरने के बाद और अपाहिज होने के बाद सेम पैसे क्लाइम होते हैं। तो मिस बरोचा और उसके भांजे रोनी ने मिलकर एक्सीडेंट होने का नाटक किया। तभी चार्ली अपने फोन में एक न्यूज नोटिफिकेशन को देखती है और खबर ये है कि सीताराम ने मानस की पोल सारे मीडिया के सामने खोल दी। मतलब इसके बैंक अकाउंट से, इसकी किताबों के बारे में सब कुछ। ये न्यूज देखने के बाद चार्ली शॉक में रह जाती है कि सीताराम ने इससे बिना पूछे ये खबर कैसे टेलीकास्ट कर दी और इसी तरह सारे खानदान वालों को ये बात पता चलती है। चार्ली अपने family वालों के पास आकर माफी मांगने की कोशिश करने लगती है, स्पेशली मानस की बीवी सलोनी से, लेकिन वो लोग चार्ली को अनाप शनाप बोलकर घर से बाहर ढकेल देते हैं। मतलब चार्ली से बात ही नहीं करते। उसके बाद चार्ली डिसाइड हो जाती है कि ये यहाँ से चली जाएगी। सीताराम चार्ली को समझाने की कोशिश करने लगता है कि केस में और सस्पेक्ट पैदा करने के बाद ही ऊपर से पुलिस कुछ कर पाएगी, वरना तुम्हारा बॉयफ्रेंड जिम्मी ऐसे ही जेल में सड़ता रहेगा। लेकिन चार्ली तो सीताराम की बात को नहीं मानती, इसको ही ब्लेम करने लगती है। सीताराम कहने लगता है ठीक है तुम यहीं पर रुक जाओ, मैं खुद चला जाता हूँ। इस तरह से यहाँ से चला जाता है। दूसरे दिन एक और शॉकिंग न्यूज टेलीकास्ट होने लगती है। चार्ली का बॉयफ्रेंड जिम्मी किसी माया नाम की लड़की के साथ अफेयर में था। माया ने इन दोनों की पर्सनल वीडियो लीक कर दी, इसको ब्लैकमेल करने लगी। माया को पैसे पे करने के लिए ही जिम्मी अपने मामा के पास गया। अब ये न्यूज चार्ली भी सुनने लगती है। बेचारी बहुत दुखी होने लगती है कि जिम्मी ने इसको इतना बड़ा धोखा दिया और ऊपर से इसे झूठ भी कहा कि ये मनाली इसके लिए आया सरप्राइज देने के लिए। बेचारी चार्ली गुस्से में आकर अपने बाल काट लेती है और इसी तरह इस केस को गोली मारकर वापस अपने घर आ जाती है। दारू पीती हुई देवदास बन जाती है।
इसी दरमियान में एक दिन चार्ली को एक जबरदस्त बात खनकती है। फटाफट से चार्ली दोबारा मनाली आकर जिम्मी से मुलाकात करके इसे ये पूछने लगती है कि तुमको कैसे पता चला कि तुम्हारे मामा जी घर के अंदर ही है। पोस्टमार्टम के हिसाब से जब तक तुम वहाँ पर गए थे उससे पहले तुम्हारे मामा जी का कत्ल हो चुका था। जिम्मी कहने लगता है कि मैंने डोर के होल से देखा था, मामा जी उस तरफ से मुझे झांक रहे थे। चार्ली कहने लगती है वो तुम्हारी मामा जी नहीं थे, तुम्हारे मामा जी का कातिल था। उसके बाद जिम्मी कहने लगता है कि मेरा सच जाने के बाद भी तुम मेरे पास आई, तुम्हारा बहुत बड़ा दिल है। चार्ली कहने लगती है मैं तुम्हारे लिए यहाँ पर नहीं आई, अधूरे केस को सॉल्व करने के लिए आई हूँ। उसके बाद चार्ली ब्रिगेडियर के घर जाती है, चोरी चुपके घुसकर वहाँ पर कुछ सबूत वगैरह ढूंढने लगती है। At the same time Charlie ये देखती है कि बिल्लू कुछ लोगों को लेकर इस घर के पास आया, मतलब बिल्लू इस घर को बेचना चाहता है। तो चार्ली तो इसी घर में मौजूद होती है, उन लोगों से छुपते छुपाते ऊपर वाले कमरे में जाकर छुप जाती है। इसी टेबल के नीचे चार्ली एक स्की शू को देखती है, लेकिन फिलहाल तो ये ऑब्जर्व नहीं करती। उसके बाद चार्ली कर्नल बरुआ के पास आती है, पूछने लगती है कि जब तक आप वहां पर गए थे क्या दरवाजे के पास या घर के पास कोई था? कर्नल बरुआ कहने लगता है कि मुझसे पहले वहां पर हनीफ खड़ा हुआ था, वो भी दरवाजा ओपन करने का इंतजार कर रहा था। तभी चार्ली को एक बात याद आती है, अभी थोड़ी देर पहले ब्रिगेडियर के घर गई थी, वहां पर एक बांग्लादेशी का आईडी था। चार्ली और बरुआ हनीफ के पास जाते हैं, वही ब्रिगेडियर का नौकर। हनीफ कहने लगता है कि कई साल पहले जब वॉर चल रही थी उस वक्त मेरे पिताजी इंडिया चले आए और मेरा जन्म इंडिया में ही हुआ। उस वक्त हमारे पास इंडिया के कोई भी कागज मौजूद नहीं थे, तो पुलिस वालों ने ऐसे रेफ्यूजीज को चुन चुनकर उनके देश वापस भेजने लगे। उस वक्त मैं ब्रिगेडियर के घर में काम किया करता था। मैंने ब्रिगेडियर से नहीं कहा कि मैं बांग्लादेश के रहने वाला हूँ। बाद में मैंने उनको सच बताया, लेकिन उन्होंने पुलिस वालों को ना बताते हुए अपने घर में मुझे शरण दे दी। उसके बाद चार्ली हनीफ से ये पूछने लगती है क्या ब्रिगेडियर साहब के जूते मिले? हनीफ कहने लगता है नहीं मैडम, मैंने बहुत तलाश की, पता नहीं कहाँ पर गायब हो गए वो। कातिल को उन जूतों से क्या काम था। खैर उसी रात जब चार्ली अपने कमरे में सो रही होती है, कोई अनजान बंदा बाहर से खिड़की बंद कर देता है। अब हर एक घरों में हीटर होता है, अगर कमरे के सारे खिड़की दरवाजे बंद कर लिया जाए तो वो हीटर ऑक्सीजन को अब्जॉर्ब कर लेता है, मतलब कातिल चार्ली को भी मारने की कोशिश कर रहा होता है। उसके बाद सीन दोबारा थोड़ा फ्लैशबैक में जाने लगता है। एक्चुअली जब चार्ली छोटी बच्ची थी, इसकी मॉम भी एक डिटेक्टिव हुआ करती थी। एक रात चार्ली और उसकी मॉम किसी जगह पर पहुंचकर केस की इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे, गेस कर रहे थे कि उस केस में कातिल कौन हो सकता है। इसी दरमियान में वो कातिल चार्ली की माँ को गाड़ी से ठोकर मार देता है। इस तरह से बेचारी चार्ली अनाथ हो जाती है। उसके बाद सीन प्रेजेंट डे पर शिफ्ट होता है। प्रेजेंट डे पर चार्ली हॉस्पिटल में मौजूद होती है, क्योंकि कल रात चार्ली की जान मोहन ने बचाई थी। एक्चुअली कल रात मोहन चार्ली को सच बताने के लिए इसके कमरे के पास आया तो देखा कि चार्ली के सारे खिड़की दरवाजे बंद है। चार्ली बेचारी तड़प रही थी तो यह हॉस्पिटल पहुंचाया। एक्चुअली दो दिन पहले चार्ली ने जानकी और मोहन को गांजा उगाते हुए देखा था ना, उस वक्त इन दोनों ने चार्ली को देख लिया कि चार्ली इन दोनों का सच जानती है। ये दोनों कहने लगते हैं कि एक्चुअली हमारे घर के बैकयार्ड में गांजा उगने लगा अपने आप। एक दिन मोहन का फ्रेंड इन पौधों को देखकर इन दोनों के सामने एक बिजनेस ऑफर रखा। इस तरह से ये दोनों गांजे का बिजनेस करने लगे। अब इन दोनों का बेटा वरुण तो बीमार था, घर का खर्चा मेडिकल खर्चा तो निकालना ही पड़ेगा। और उसी तरह हादसे की रात मोहन उसी अपने घर के बैकयार्ड में था क्योंकि कुछ गांजे की डिलीवरी होने वाली थी। उसके बाद चार्ली वापस अपने कमरे में आती है तो टेबल पर वसीमा की माँ की एक सीडी पड़ी होती है। एक्चुअली वसीमा की माँ का नाम होता है विलायत। अब उसी कमरे में सीताराम होता है। चार्ली से कहने लगता है कि मैं एक्चुअली यहाँ से वापस नहीं गया, मैं लखनऊ गया था और तुम शौक में रह जाओगी कि मुझे क्या मिला। मैंने कहा था ना, गाना सुनकर ही पहचान लेता हूँ मैं। लखनऊ में वसीमा और विलायत प्राइम सस्पेक्ट है। इन दोनों के सर पर ठाकुर के मौत का इल्जाम है। और उसी तरह एक न्यूज़पेपर के फोटो में बिल्लू भी होता है। उसी वक्त चार्ली और सीताराम वसीमा के घर जाने लगते हैं। उस वक्त वसीमा और विलायत कहीं पर जा रहे होते हैं, इन दोनों को फॉलो करने लगते हैं। तभी चार्ली और सीताराम के सामने वो बंदा आता है जिस रात एक दिन इन दोनों को नजर आया था ना, वो बंदा और कोई नहीं बिल्लू ही होता है। बिल्लू इस बार अपने पॉकेट से चाकू निकालकर इन दोनों को मारने की कोशिश करने लगता है। जब मारने ही वाला होता है तभी वसीमा बिल्लू को रोक लेती है। कहने लगती है नहीं जान नहीं, अभी और कत्ल नहीं। सीन थोड़ा फ्लैशबैक में जाने लगता है। एक्चुअली विलायत कम उम्र में ही विधवा हो गई थी और उसी तरह से विलायत को संगीत बहुत ही अच्छी तरह से आया करता था। छोटे मोटे स्टूडियो में गजल गाकर सीरीज बनाया करती थी। एक दिन विलायत की गाने ठाकुर साहब सुन लेते हैं, इसके दीवाने हो जाते हैं। कोई और विलायत का गाना ना सुने, इसलिए ठाकुर साहब विलायत और उसकी बेटी को अपने घर लाते हैं और उस दिन से लेते हुए विलायत सिर्फ ठाकुर साहब के लिए ही गाना गाया करती थी। धीरे धीरे विलायत और ठाकुर साहब के बीच फिजिकल रिलेशनशिप भी होने लगा। कुछ साल गुजरने के बाद वसीमा भी गाना गाने लगी। अब उसी जगह पर बिल्लू भी काम किया करता था। बिल्लू और वसीमा का रिलेशनशिप चल रहा था। जब वसीमा अपनी माँ की तरह अच्छे से गाने लगी तो वसीमा एक टीवी चैनल पर जाकर पार्टिसिपेट होने लगी अपना टैलेंट प्रूव करने के लिए। लेकिन तभी ये बात ठाकुर को पता चल के वसीमा के पास आकर इसको बहुत मारने पीटने लगा, क्योंकि ठाकुर यही चाहता था कि वसीमा भी इसके लिए ही गाए। तो अपनी बेटी की जान बचाने के लिए विलायत ठाकुर का सर फोड़ देती है। तभी यहाँ पर बिल्लू आता है। बिल्लू ने ही इन दोनों को मनाली जाने का सजेस्ट किया। कुछ दिन वहाँ पर रहकर पासपोर्ट बनने के बाद कहीं दूसरे कंट्री शिफ्ट हो जाएंगे। और एक्चुअली हादसे की रात बिल्लू brigadier के घर गया था चोरी करने के लिए, लेकिन तब तक किसी ने brigadier को मार चुका था। मतलब बिल्लू ने भी brigadier को नहीं मारा। उसके बाद चार्ली वसीमा से पूछने लगती है, ये सब कुछ तो ठीक है, लेकिन तुमने उस रात भूत का नाटक क्यों किया? वसीमा कहने लगती है कि मैंने कुछ नाटक वाटक नहीं किया, अचानक से पता नहीं मेरे दिमाग में क्या चलने लगा, मैं अजीब से बिहेव करने लगी और मैंने क्या कहा मुझे खुद याद नहीं। एक्चुअली मुझे सिजोफीनिया है। ठाकुर के कत्ल के बाद मेरी दिमागी हालत बिगड़ गई, इसीलिए मैं दवाइयाँ लेती रही।
मेरी तबीयत टोटली फिट हो गई थी, लेकिन उस रात पता नहीं कैसे। उसके बाद चार्ली वसीमा से वो दवाइयाँ दिखाने के लिए कहती है। वसीमा से दवाइयाँ लेकर लैब भेजने लगती है टेस्टिंग के लिए। उसके बाद वो पुलिस इंस्पेक्टर चार्ली के पास आकर इसे माफी मांगने लगता है कि मैंने आपकी बातों को इग्नोर किया, मुझे माफ कर दीजिए। तो चार्ली इस पुलिस वाले को वसीमा की दवाइयाँ देते हुए कहने लगती है कि आप इसको लैब पर भेजिए टेस्टिंग के लिए। जब चार्ली इस केस के बारे में सोच रही होती है तभी चार्ली को एक जबरदस्त बात इसके दिमाग में खनकती है। फटाफट से चार्ली और सीताराम दोबारा brigadier के घर जाकर उन जूतों को देखने लगते हैं जो टेबल के नीचे थे ऊपर स्टोर रूम में, तो वहां पर वो जूते मौजूद नहीं होते। चार्ली फटाफट से पुलिस स्टेशन आकर उस पुलिस वाले से वसीमा की दवाई लेकर खा लेती है। वहाँ के सारे लोग चार्ली पर चीखने चिल्लाने लगते हैं, अरे तुमने ये क्या कर दिया, वो दवाइयाँ खतरनाक है। बाद में चार्ली इन लोगों को बताने लगती है कि ये दवाइयाँ नहीं है, ये तो बेसन के लड्डू है और मुबारक हो, कातिल का पता लग चुका है। उसके बाद क्या था, चार्ली पुलिस वालों के साथ मिलकर उस रिसोर्ट जाती है। अंदर जाने के बाद पता चलता है कि कर्नल बरुआ ने आत्महत्या कर ली। Last but not least episode six. Episode की शुरुआत में ही दोबारा सीन थोड़ा फ्लैशबैक में जाने लगता है। बहुत सालों पहले जब कर्नल बरुआ और brigadier किसी वार में शामिल हुए थे, उस वक्त ये दोनों बहुत जख्मी हो गए थे। स्पेशली बरुआ की एक आंख फूट गई थी, लेकिन फिर भी कर्नल बरुआ अपनी जान पर खेलकर brigadier मेहरबान की जान बचाई। सीन प्रेजेंट डे पर शिफ्ट होता है। मरने से पहले कर्नल बरुआ ने अपने कंप्यूटर में आत्महत्या का नोट लिखा हुआ था। लिखने लगता है कि जब बरुआ की आंख चली गई थी तो ये अल्कोहलिक हो गया। उसी वक्त brigadier मेहरबान ने इसका सहारा दिया, इसका स्की रिसोर्ट इसके हाथों सौंप दिया। तो इस तरह से काफी सालों तक ऐसे ही अच्छा चलता रहा। लेकिन जब निकोल brigadier की जिंदगी में आई तो brigadier ने सोच लिया अपनी सारी प्रॉपर्टी बेच देगा और वो स्की रिसोर्ट भी। अब कर्नल बरुआ के पास एक ही इनकम सोर्स था और वो है स्की रिसोर्ट। brigadier वो भी इससे छीनने लगता है। बरुआ कहने लगता है कि उसको छोड़ देते हैं ना, अगर वो चला गया तो मैं कहाँ पर नौकरी करूंगा। लेकिन brigadier मेहरबान इसके ऊपर मेहरबान ही नहीं करता। बरुआ सोच लेता है कि इससे बाहर निकलने का सिर्फ एक ही रास्ता है कि इसके बेस्ट फ्रेंड को मार दे। उस रात जब राय साहब कुछ मंत्र वगैरह पढ़ते हुए लेडी रोज की आत्मा को बुला रहे थे तो कर्नल बरुआ इसी इंतजार में था कि कब वसीमा का दिमाग सटक जाए, क्योंकि बरुआ वसीमा की दिमागी हालत को ऑलरेडी जानता था। इसी चीज का फायदा उठाकर बरुआ ने वसीमा की दवाइयों को बदल दिया करता था, जिसकी वजह से वसीमा की दिमागी हालत और कमजोर हो गई और उस रात वसीमा अजीब से बिहेव करने लगी। brigadier का नाम लिया। बरुआ सारे लोगों से यही कहा कि मैं पैदल ही brigadier के घर जाऊंगा, लेकिन असल बात यह है कि कर्नल बरुआ जबरदस्त स्कीयर था। फिसलने वाले शूज पहनकर दो घंटे का रास्ता कुछ ही मिनट में तय कर लिया, मतलब बीस या तीस मिनट में ही brigadier के घर पहुंच गया। बातों ही बातों में बरुआ brigadier को मार दिया और अपने जो स्की के शूज थे ना, वो स्टोर रूम में जाकर छुपाकर बरुआ brigadier के जूते पहन लिया। तभी जिमी अपने होटल की चाबी लेने के लिए अपने मामा के घर आया। जिमी जाने के बाद हनीफ वहां पर पहुंचा।
अब कर्नल बरुआ इसी के इंतजार में था। पीछे के रास्ते से दोबारा वो सामने आकर हनीफ से बात करने लगा। उसके बाद जो हुआ वो हम सारे लोगों को पता है। यह होने के बाद बरुआ का कांटा बनी निकोल, क्योंकि सारी प्रॉपर्टी तो इसके नाम हो जाएगी। इसीलिए उस दिन बरुआ ने निकोल के स्की शूज के साथ कुछ छेड़खानी की, जिसकी वजह से बेचारे की मौत हो गई स्की करते हुए। जब हनीफ ने चार्ली से brigadier के जूतों के बारे में बात किया, बरुआ को पता लग गया था कि चार्ली भी इसके लिए खतरा है, इसलिए उस रात बरुआ ने ही खिड़की बंद कर दिया था ताकि ऑक्सीजन की कमी से चार्ली मर जाए। और थोड़ी देर पहले चार्ली और सीताराम दोबारा brigadier के घर गए थे उन स्की शूज को देखने के लिए। उस वक्त बरुआ उसी कमरे में मौजूद था ताकि इन जूतों की बात चार्ली को पता ना लग जाए। लेकिन फिर भी चार्ली ने इस केस को सॉल्व कर लिया। हार से बेहतर आत्महत्या को सेलेक्ट किया बरुआ ने, इसलिए सुसाइड नोट लिखकर मर गया। खैर ये सब कुछ होने के बाद चार्ली दोबारा इसी केस के बारे में सोचती रहती है। सीताराम कहने लगता है, और क्या सोच रही हो? चार्ली कहने लगती है कि केस अभी भी क्लोज नहीं हुआ। हत्यारे तो कर्नल बरुआ ही थे, लेकिन हत्यारे का एक और हत्यारा है। कर्नल बरुआ को कैसे पता चला कि उस रात वसीमा की दिमागी हालत बिगड़ जाएगी? इस तरह से जब सीताराम से डिस्कस कर रही होती है तब इसके पास जिम्मी आता है, माफी मांगने लगता है। चार्ली जिम्मी से कहने लगती है कि मैंने माया से बात की थी, उसने कहा वो तुम्हारी वीडियो लीक नहीं किया, वो वीडियो तुम्हारे फोन में होने के बजाय क्या किसी और के फोन में भी मौजूद है? क्या तुमने किसी से ये बात शेयर की थी? जिम्मी कहने लगता है हाँ, वरुण से। जब वरुण से पूछा जाता है तो वरुण कहने लगता है जिम्मी अरेस्ट होने के बाद माया ने मुझे कॉल किया, वो वीडियो दिखाई और मुझसे पैसे मांगने लगी। मैंने तो माया को थोड़े पैसे दे दिया, लेकिन इसी दरमियान में माया ने वो वीडियो लीक कर दी। लेकिन फिर भी चार्ली को शक होता है। खैर उसी रात सारे परिवार वाले चार्ली को डिनर पर इनवाइट करते हैं, इसको कॉन्ग्रेचुलेशंस बोलने के लिए कि चार्ली ने इस केस को सॉल्व कर दिया, जिम्मी को रिहा करवा दिया। चार्ली सारे लोगों से यही कहने लगती है कि कातिल का कातिल अभी भी मौजूद है और उस कातिल के बारे में पता करने के लिए राय अंकल मुझे आपकी मदद चाहिए। चार्ली के कहने पर राय दोबारा कुछ रिचुअल्स वगैरह करने लगता है। इसी दरमियान में चार्ली अपने मुंह से सीटी बजाने लगती है, एक अजीब की धुन निकालती है। उस आवाज को सुनने के बाद वसीमा की दिमागी हालत बिगड़ जाती है। कहने लगती है I can see death. Charlie बहुत ही सुकून के साथ अपनी माँ की सिगार को पीने लगती है और वेट करने लगती है कि कौन वसीमा को शांत करेगा। तभी जानकी सीटी बजाकर वसीमा को शांत कर देती है। सारे लोग शॉक में रह जाते हैं कि ये क्या हुआ, जानकी ने ऐसे कैसे शांत कर दिया इसको। चार्ली सारे लोगों को समझाने लगती है कि ये हिप्नोटिक सेशन में ट्रिगर पॉइंट कहते हैं। एक्चुअली साइकियाट्रिस्ट डॉक्टर्स अपने पेशेंट के सबकॉन्शियस माइंड में घुसकर उसकी दिमागी हालत ठीक करते हैं। एट द सेम टाइम उनके दिमाग में एक ट्रिगर पॉइंट को ऑन करते हैं, इसी को कहते हैं हिप्नो ट्रिगर पॉइंट। और वो ट्रिगर पॉइंट कुछ भी हो सकता है, कुछ सेंटेंस, वर्ड या तो फिर म्यूजिक। चार्ली ने उस रात के ऑडियो को सुन रही थी तो चार्ली को एक विजिल की आवाज सुनाई दी थी। वो साउंड सुनने के बाद ही वसीमा एक्टिवेट हुई थी। और एक्चुअली brigadier को मारने में कर्नल बरुआ और जानकी का हाथ है।
अगर बरुआ पकड़ा जाता तो ऑफकोर्स जानकी भी पकड़ी जाती, इसलिए जानकी अपनी जान बचाने के लिए बरुआ को ओवरडोज की दवाई देकर इसे मार दिया। बरुआ मरने के बाद जानकी ने ही उसके कंप्यूटर में सुसाइड नोट लिखा। चार्ली ने इस सुसाइड नोट में एक बात गौर की थी, यहाँ के सारे लोग ब्रिगेडियर कहकर ही बुलाया करते थे, सिवाय जानकी के। जानकी उसके नाम से बुलाया करती थी, मेहरबान। यहाँ पर एक और शॉकिंग बात यह है, यहाँ पर एक और शॉकिंग बात यह है कि जानकी ने ही अपने बेटे का फोन लेकर जिम्मी की वो वीडियो लीक कर दी थी, ताकि चार्ली उस वीडियो को देखकर ये शहर छोड़कर चली जाए। उसके बाद चार्ली ब्रिगेडियर की वो अधूरी पेंटिंग को बाहर लाकर सबके सामने रखती है और इस पेंटिंग में एक स्पेशल बात होती है, इस औरत की इयररिंग। ये इयररिंग और किसी की नहीं, जानकी के होते हैं। अब सारा सच सामने आने के बाद जानकी सारे लोगों को असली हकीकत बताने लगती है। बहुत सालों पहले ब्रिगेडियर मेहरबान और जानकी एक दूसरे से बहुत प्यार किया करते थे। ब्रिगेडियर तो पेंटिंग का दीवाना था। इसी दरमियान में ये दोनों फिजिकल होने लगे। जानकी माँ बनने वाली होती है, लेकिन मेहरबान जानकी से शादी करने के लिए मना कर दिया। उस बच्चे का अबॉर्शन करने के लिए कहा, लेकिन जानकी नहीं मानी। अपने बच्चे को बचाने के लिए जानकी के पास सिर्फ एक ही रास्ता था, मेहरबान के भाई से शादी करना, वही मोहन। मतलब वरुण मोहन का नहीं बल्कि मेहरबान का बेटा है। अब जानकी दूर होने की वजह से ब्रिगेडियर ने पेंटिंग करना स्टॉप कर दिया। मतलब उस वक्त मेहरबान के पास जॉब वगैरह नहीं थी, इसलिए शादी से मना कर दिया था। कुछ सालों बाद ब्रिगेडियर मेहरबान आर्मी ज्वाइन कर ली। वरुण भी आर्मी ज्वाइन करने का सोच लिया था। उसके बाद वरुण के साथ मेडिकल प्रॉब्लम आ गई। बार बार मैं मेहरबान के पास जाकर पैसे मांगा करती थी और मेहरबान एक भीख की तरह मुझे पैसे दिया करता था। और लास्ट टाइम तो इसने पैसे देने से टोटली मना कर दिया था। कहने लगा था कि वो निकोल से पूछकर बात करेगा। इसके कुछ दिनों बाद बरुआ जानकी के पास आया काउंसलिंग लेने के लिए। बरुआ ने जानकी के सामने सब कुछ बोल दिया। जानकी ने ठान लिया कि ये बरुआ को अपना मोहरा बनाएगी, इसके हाथों मेहरबान का कत्ल करवाएगी। जानकी के कहने पर ही बरुआ वसीमा की दवाइयां बदल दिया करता था। वसीमा का ट्रीटमेंट भी जानकी ही किया करती थी, लेकिन जानकी काउंसलिंग के बहाने से वसीमा के सबकॉन्शियस माइंड में जाकर एक धुन को सेट कर दिया और उसी तरह ब्रिगेडियर मेहरबान का भी। और उस रात मौका देखकर जानकी ने जब सीटी बजाई, वसीमा का दिमाग सटक गया, ब्रिगेडियर मेहरबान का नाम निकल गया। फाइनली जानकी कहने लगती है, मैंने जो भी किया अपने बच्चे को जिंदा रखने के लिए किया, अपने परिवार के लिए किया। उसके बाद ये दिखाया नहीं गया कि जानकी को पुलिस ने अरेस्ट कर लिया या नहीं। चार्ली और सीताराम ये दोनों मुलाकात करके एक दूसरे को गुड बाय कहने लगते हैं। जब चार्ली केबल के जरिए से वहां से जा रही होती है तो चार्ली को कुछ अजीब सी आवाजें सुनाई देने लगती है, लेडी रोज की आवाजें। और नीचे इसको एक अजीब की औरत भी नजर आती है जो हूबहू लेडी रोज की ही तरह दिखती है। एक्चुअली वो आवाजें चार्ली की माँ के बारे में बता रही होती है। इस तरह से पहला सीजन यहाँ पर खत्म होता है। तो सीरीज कैसे लगी कमेंट करके बताना जरूर। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक take care, bye bye, see you soon.